Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक बहुत अच्छी खासी रिक्रूटमेंट आउट की गई है आप सभी कैंडिडेट के लिए इंडियन ऑयल की तरफ से, I O C L की तरफ से टोटल पाँच सौ तेरह पोस्ट के लिए परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज आउट की गई है, जिसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। That is great opportunity. Indian Oil से जब भी वैकेंसीज निकले सो प्लीज़ ज़रूर अप्लाई करना। यहाँ पर नॉन एग्जीक्यूटिव की पोस्ट पर वैकेंसीज निकाली गई है for I T I, diploma and degree students के लिए। कुछ पोस्टें यहाँ पर टेंथ पास वालों के लिए भी है और रिस्ट्रिक्शंस क्या है। तो चलिए वीडियोस को ध्यान से देखना, ऑल डिटेल्स बताने वाला हूँ नोटिफिकेशंस के जरिए कि कौन कौन सी पोस्ट पर क्या क्वालिफिकेशंस मांगी गई है, रिस्ट्रिक्शंस क्या होने वाले हैं। Let start now. इससे पहले सभी कैंडिडेट से रिक्वेस्टेड होगी, चैनल को अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए so please do subscribe and hit the bell icon and videos को लाइक जरूर कर दें। सॉरी क्योंकि आपको नौ से दस दिन तक मेरी कोई भी वीडियोस नहीं आई है because मैं बिजी था आउट ऑफ स्टेट, इसी के कारण, बट अब रेगुलर आएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो गाइज ये है official notification Indian Oil Corporation Limited, ये रिफाइनरी डिवीजन की वैकेंसीज है। देखिए इसमें होता है एम डी, एक आपका मार्केटिंग डिवीजन, एक रिफाइनरी डिवीजन, एक आपका पाइपलाइन। तो वैकेंसी जो निकाली गई है रिफाइनरी से, और सबसे अच्छी बात कि यहाँ पर हाईली प्रपोशन मतलब जो है प्रमोशन होता है, बहुत फास्ट प्रमोशन होती है, सैलरीज इंक्रीज काफ़ी ज़्यादा होता है इसमें रिफाइनरी में। हालांकि रिस्क भी ज़्यादा है बट अच्छी वैकेंसीज है और अच्छी पोस्ट मानी जाती है रिफाइनरी डिवीजन की। चलिए बात करते हैं, यहीं पर वैकेंसीज रिलीज की गई है। वैकेंसीज नोटिफिकेशन देख सकते हैं, requirement for experience non executive personnels के लिए रिक्रूटमेंट निकाली गई है। देखो सैलरी देखो, सबसे पहले सैलरी इसमें पच्चीस हज़ार से लेकर एक लाख पाँच हज़ार के बीच में आपकी सैलरी है वो मिलती है, काफ़ी अच्छी सैलरी मिलती है। इसके अलग अलग रिफाइनरी डिवीजन से लगभग वैकेंसीज निकाली गई है। रिफाइनरी डिवीजन बहुत है, पानीपत हो गया, गुवाहाटी में डिगबोई हो गया, बोंगिया गांव, बरौनी जो बिहार, बड़ोदरा गुजरात, हल्दिया वेस्ट बंगाल, मथुरा उत्तर प्रदेश, Panipat and refinery petrochemical complex की तरफ से। एक आपका उड़ीसा में है पारादीप, वहाँ से भी वैकेंसीज है। चलिए पोस्ट डिस्कस करते हैं। सबसे पहले ये आपको मिल जाएगी number of post and reservations के हिसाब से अलग अलग पोस्ट हैं। जूनियर इंजीनियर जे ई की वैकेंसी है, असिस्टेंट फॉर प्रोडक्शंस में अलग अलग स्टेट वाइज वैकेंसीज रिलीज की गई है, जिसे आप देख सकते हैं। और वैकेंसी कम नहीं है यार, बहुत अच्छी खासी पोस्ट हैं। अलग एक एक स्टेट में देखो अट्ठाईस, छियालीस, तैंतीस, पचास, पैंतालीस, तेरह, अंठावन, इस तरह करके वैकेंसीज है टोटल। तो वैकेंसी गलत नहीं है। Junior engineering assistant for P N U department में वैकेंसीज है, ये स्टेट देख सकते हैं जो रिफाइनरी डिवीजन से। नेक्स्ट जे ई की रिक्रूटमेंट है for electrical and technical assistant में, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं वेरियस मथुरा गुजरात और बरौनी एंड गुवाहाटी में वैकेंसीज है। नेक्स्ट आपको मिलती है असिस्टेंट फॉर वाली, वही कॉम्प्लेक्स में पारादीप के हिसाब से, तो यहाँ आपको देखी जाएगी। फिर आपको मिलती है जे ई मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, यहाँ पर वैकेंसीज है। Then आपको मिल जाएगी J E assistant for instruments and technicals के लिए, तो अलग अलग रिफाइनरी में आप देख लीजिएगा ट्रेड वाइज।
नेक्स्ट है जूनियर क्वालिटी कंट्रोल एनालिस्ट, ये अच्छी पोस्ट मानी जाती है और ये नॉन एग्जीक्यूटिव की बहुत अच्छी खासी पोस्ट है कंट्रोल एनालिस्ट की। नेक्स्ट आपकी मानी जाती है जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट फोर में, यहाँ पर भी रिक्रूटमेंट है। फिर आपको जूनियर मटेरियल असिस्टेंट में वैकेंसी है या फिर जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी बरौनी और गुवाहाटी डिवीजन में है। नेक्स्ट आपकी है जूनियर नर्सिंग असिस्टेंट की, जो कि सिर्फ बरौनी में वैकेंसीज रिलीज की गई है। अगर टोटल ऐड करो तो पाँच सौ तेरह पोस्ट पर वैकेंसीज है। I O C L refinery division, अब रिफाइनरी हर एक रिफाइनरी जहाँ जहाँ पर इंडियाज में हर जगह में आपकी पोस्टिंग हो सकती है। ओके, तो पोस्ट एंड आपकी स्टेट वाइज जो है वैकेंसी रिफाइनरी वाइज आप इसे चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट हम आ जाते हैं इसमें क्वालिफिकेशंस की। क्वालिफिकेशंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। सबसे पहले जे ई की वैकेंसी जो असिस्टेंट फोर प्रोडक्शंस में रिक्रूटमेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर थ्री ईयर की Diploma केमिकल इंजीनियरिंग या फिर आपने रिफाइनरी एंड पेट्रोकेमिकल इंजीनियरिंग में कर रखी है, या फिर आपने यहाँ पर बी एस सी भी कर रखी है मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री के साथ या फिर इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री, वो भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। देखिए गाइस, इस वैकेंसीज में जो भी अभी बता रहा हूँ इस नोटिफिकेशंस में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट Diploma कैंडिडेट्स को यहाँ पर दी गई है। Diploma के लिए बहुत अच्छी खासी पोस्टें हैं जो कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर diploma engineering chemical in chemical branch में ध्यान रखना, या फिर रिफाइनरी एंड पेट्रोकेमिकल्स ये सब ब्रांच में कर रखी है तो आप असिस्टेंट प्रोडक्शंस वाली जे ई की फॉर्म आप फिलअप कर सकते हैं। एक्सपीरियंस बहुत ही मिनिमम है, सिंपल एक साल की पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस ज़रूरी है। जे ई की वैकेंसी असिस्टेंट फोर की है जो कि थ्री ईयर की Diploma मैकेनिकल या फिर इलेक्ट्रिकल ब्रांच से कर रखी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बॉयलर कॉम्पिटेंसी की सर्टिफिकेट मांगी जाती है तो इसमें ये होना ज़रूरी है। Otherwise guys for candidate possessing diploma या फिर matric with I T I fitter trade के साथ कर रखी है बॉयलर कॉम्पिटेंसी सर्टिफिकेट, तो वो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं। ये बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर I T I diploma fitter holding boiler competency की सर्टिफिकेट या फिर बी एस सी कर रखे हैं तो ये चीज़ें आपको रिक्वायर्ड है। अब ये नहीं बोलोगे सर यहाँ पर मैं सिर्फ Diploma किया हूँ तो अप्लाई कर सकता हूँ, जी नहीं, साथ में आपके पास I T I fitter and holding boiler की सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। ओके, ध्यान रखना, matric with I T I and processing diploma भी करें तो आराम से एलिजिबल हैं। उसके बाद ट्रेड यहाँ पर आ जाती है कि जो कॉम्पिटेंसी, ये सर्टिफिकेट जो मैंने अभी बताई आपको जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट फोर की, इसमें आपको सर्टिफिकेट के साथ अगर आपने tenth piece with I T I fitter के साथ कर रखी है बॉयलर कॉम्पिटेंसी तो बिल्कुल एलिजिबल है। बी एस सी कर रखी है पी सी एम में एंड अप्रेंटिसशिप, बी एस सी के साथ एंड अप्रेंटिसशिप भी चाहिए तो एलिजिबल है, या फिर अपने Diploma मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल से कर रखी है एलिजिबल है। देखिए हर जगह फिफ्टी परसेंट की मांग इसमें की गई है तो अच्छी बात है। साथ में एक साल की एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है। I T I वालों बच्चों ध्यान से देखना, यहाँ पर आपके पास I T I की डिग्री है फिटर विद बॉयलर कंपनी, यानी कि फिटर ट्रेड आपने I T I किया है और बॉयलर ट्रेड का सर्टिफिकेट होता है वो आपके पास है, प्लस वन ईयर की एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। Diploma किए हैं तो मैकेनिकल या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर वाले अप्लाई कर सकते हैं, प्लस वन ईयर की एक्सपीरियंस। ओके, समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट आप देख सकते हैं junior engineer four assistant electrical and junior technical assistant में वैकेंसी जो गुवाहाटी समय निकाली गई है। यहाँ पर भी Diploma चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, आप अप्लाई कर सकते हैं। और जो बरौनी पानीपत रिफाइनरी में यहाँ पर भी आपके पास इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के Diploma चाहिए। ओके, अब यहाँ पर भी वन ईयर की एक्सपीरियंस मांगी गई है। तो एक्सपीरियंस जो मांगी गई है वो बिल्कुल सिंपल है, वह एक साल की एक्सपीरियंस है, अगर आप ले सकते हैं तो अच्छी बात है, कहीं से भी अभी भी आपके पास ना हो तो। Junior engineer assistant for mechanical की वैकेंसी, यहाँ पर थ्री ईयर की Diploma मैकेनिकल इंजीनियरिंग की सर्टिफिकेट चाहिए, मैकेनिकल इंजीनियरिंग ही, और एक साल की एक्सपीरियंस। प्लस जे ई की वैकेंसी जो इंस्ट्रूमेंट्स में है तो इंस्ट्रूमेंटेशन वाले अप्लाई कर सकते हैं, and telecommunication sorry instrumentation electronics या फिर कंट्रोल इंजीनियरिंग वो भी एलिजिबल है और एक साल की एक्सपीरियंस। नेक्स्ट है जूनियर कंट्रोल एनालिस्ट में, तो इसमें B S C physics chemistry चाहिए या फिर इंडस्ट्रियल सेफ्टी वो भी एलिजिबल है, मैथमेटिक्स के साथ फिफ्टी परसेंट मार्क्स अप्लाई कर सकते हैं, एक साल की एक्सपीरियंस है। जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट जो फोर की रिक्रूटमेंट है, यहाँ मैट्रिक प्लस सब ऑफिसर। अब ध्यान देना, मैंने बताया था ना कि टेंथ पास भी एलिजिबल है, तो ये टेंथ पास है प्लस सब ऑफिसर कोर्सेस होता है एन एफ एस सी जो नागपुर के द्वारा यहाँ पर दी जाती है, ये आपको यहाँ पर मिलनी चाहिए। प्लस हैवी व्हीकल ड्राइविंग की लाइसेंस होना ज़रूरी है। फायर एंड सेफ्टी में है ना तो आपकी हाइट भी रखेगी, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट है और इक्यासी सेंटीमीटर चेस्ट है, मिनिमम वेट फिफ्टी के जी है, तो ये सब आप चेक कर सकते हैं। प्लस वन ईयर के की एक्सपीरियंस डिवाइड है। Junior engineer materials junior material science में वैकेंसीज है टेक्निकल ऑफिसर्स की, तो Diploma मांगी जाएगी, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन किसी भी ब्रांच में कर रखी हो एलिजिबल है। जूनियर नर्सिंग असिस्टेंट, इसमें बी एस सी होना चाहिए फोर ईयर का, या फिर अपने Diploma कर रखी है मिडवाइफ नर्सरी में तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, एक साल की एक्सपीरियंस। तो गाइज ये पूरी रही क्वालिफिकेशंस, होपफुली ये चीज़ें आपको समझ में आ चुकी होगी। कुछ भी डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। यहाँ पर आपके पास एग्जाम बेस्ड भी सिलेक्शंस होने वाले, रिटन टेस्ट स्किल टेस्ट भी आपकी होगी। देखो इसमें एप्लीकेशन का जो क्राइटेरिया है ना, ऑनलाइन फिलअप करने के बाद आपको एक परफॉर्मा साइन करना पड़ता है, उसको ड्यूली सेंड करके ईमेल आईडी के थ्रू आपको भेजनी पड़ेगी फॉर्म को। इसमें एज जो है अठारह साल से लेकर छब्बीस साल के कैंडिडेट एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। एज रिलैक्सेशन आपको प्रॉपर मिलेगी, एस टी एस सी वालों को फाइव एंड ओ बी सी वालों को थ्री इयर्स का। यहाँ तक कि एप्लीकेशन फ़ी में भी गाइस आपको जो है काफ़ी सारा बेनिफिट्स मिलेगा एस टी एस सी वालों एंड वीमेन कैंडिडेट्स को। देखो गाइस I O C L है ना, वो सबसे ज़्यादा पर्क्स देता है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशंस में महारत्ना कंपनी में सबसे ज़्यादा पर्क्स की सुविधा मिलती है, वो आपको I O C L देती है। सो गाइस आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इसका जो फॉर्म है फिलअप कर सकते हैं। मैं सब कुछ बताऊंगा कैसे ऑनलाइन करनी है। फॉर्म अभी स्टार्ट नहीं हो रही है, एक मार्च दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होगी और बीस मार्च दो हज़ार तेईस तक लास्ट डेट है। रिफाइनरी अप्लाइड करने के बाद आप देख सकते हैं कि ऑर्डिनरी पोस्ट रीच बाय बीस मार्च दो हज़ार तेईस। ये अप्लाई करने की टोटली प्रोसेस मैं बताऊंगा क्योंकि इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन then फिर से आएगी। सो okay okay, सब कुछ यहाँ पर डिटेल्स दी गई है, सबकी पोस्ट दी गई है, कहाँ कहाँ पर एड्रेस आपको भेजनी है हर एक रिफाइनरी की, ईमेल आईडी सेंड की गई है, ईमेल आईडी आपको किस जगह पे कितनी आपको सेंड करनी है, जिस भी डिवीज़न में आप डालना चाहते हैं एक डिवीज़न में आप भर सकते हैं। और ये रही सब कुछ की डेट, इसे आप चेक कर सकते हैं। आ, जो पोस्ट बाय भेजनी है, टेस्ट वगैरह की कब तक होने वाली है, डिटेल्स यहाँ पर दी गई है गाइस। ओके, उन्नीस अप्रैल दो हज़ार तेईस तक लास्ट डेट है आपकी आ, जो ऑर्डिनरी पोस्ट की। सो प्लीज़ यही डिटेल्स है। वीडियोस कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, यूज़फुल लगी हो please like share and subscribe करें। जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं ज़रूर अप्लाई करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।